प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में हम लोग Rainbow Part 2 के प्रथम chapter Indian Civilization and Culture, जो एक प्रकार का एसे है, महात्मा गांधी के द्वारा रचित है। तो आइए पहले हम लोग राइटर इंफॉर्मेशन के बारे में बेसिक जानकारी ले लेते हैं। इनका पूरा नाम मोहनदास करमचंद गांधी है। इनका जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी को हुआ था और इनकी मृत्यु 30 जनवरी 1948 ईस्वी को हो गया था। पॉपुलरली नोन एज बापू और the father of the nation. इनका प्रसिद्ध नाम बापू या राष्ट्रपिता है, जिसके रूप में ये जाने जाते हैं। Was more a spiritual leader than a politician. ये क्या है? एक राजनीतिज्ञ के बजाय ये एक आध्यात्मिक गुरु के रूप में, नेता के रूप में जाने जाते हैं। He successfully used truth and non-violence as the chief weapons against the British rule in India and helped India gain independence. और ये इन्होंने अर्थात महात्मा गांधी ने क्या है, दो महत्वपूर्ण हथियार था जिसका प्रयोग इन्होंने सफलतापूर्वक किया था। वो क्या था? सत्य और अहिंसा। उसका प्रयोग किसके विरुद्ध में किए थे? अंग्रेजी शासन के विरुद्ध में। कहाँ पर? भारत में। और वो क्या था? भारत को आज़ादी दिलाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाया था या मदद किया था। From 1915 to till 1948 he completely dominated Indian politics. 1915 ईस्वी में ये साउथ अफ्रीका से लौटे थे। 8-9 जनवरी को प्रत्येक साल इसीलिए हमारे देश में अप्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। तो 1915 ईस्वी में लौटे और 1948 ईस्वी में जानते हैं कि इनकी मृत्यु हो गई। तो 1915 से लेकर 1948 ईस्वी तक ये पूरी तरह से भारतीय राजनीति पर हावी रहे। He died at the hands of a fanatic on 13 January 1948। और इनकी मृत्यु उनतीस जनवरी 1948 ईस्वी को एक सनकी के हाथों हो गया। His autobiography, My Experiments with Truth, and the numerous articles that he wrote for Young India and the speeches that he delivered on different occasions reveal him not only as an original thinker but also as a great master of chaste idiomatic English. Autobiography मतलब होता है आत्मकथा, और बायोग्राफी मतलब होती है जीवनी। ये दोनों शब्दों पर भी ध्यान रखना है। तो सत्य के साथ मेरा प्रयोग जो इनकी आत्मकथा है और इन्होंने जो अनेकों आर्टिकल्स लिखे थे यंग इंडिया पत्रिका के लिए, साथ ही साथ जो भाषण इन्होंने अलग-अलग अवसरों पर दिया है, उससे यह स्पष्ट जाहिर होता है कि ये वास्तव में क्या हैं, वास्तविक थिंकर हैं, विचारक हैं। बल्कि बिना दिखावे का जो अंग्रेजी में ये मुहावरे का प्रयोग करते हैं, इससे एक महान वक्ता, लेखक के रूप में भी उभरते हैं। In the following extract Indian Civilization and Culture, Gandhi ji talks about the sound foundation of Indian civilization which has successfully withstood the passage of time. जो वर्तमान अंश है इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर, जिसमें गांधी जी क्या हैं, बोलते हैं कि जो इसकी नींव खड़ी हुई है हमारे भारत की, जो बुनियाद है, बिल्कुल क्या है, जो बुलंद बुनियाद है, ठीक है ना, वो समय के साथ क्या है, अपने गौरव के साथ खड़ा हुआ है, अपने सफलतापूर्वक अपने स्थान पर अडिग है, स्थिर है। The Western civilization which has the tendency to privilege materiality can't match the Indian civilization that elevates the moral wing. यहाँ पर कहते हैं हमारे महात्मा गांधी राष्ट्रपिता कि जो पश्चिमी देशों की सभ्यता है उसमें उन्होंने भौतिक सुख सुविधाओं को स्वीकार किया है, अर्थात भौतिक सुख सुविधाओं को बढ़ाने में, उसका उपयोग करने में अपनी सारी क्षमता का क्या कर लिए हैं, उपयोग कर लिए हैं। परंतु हमारी जो भारतीय सभ्यता है, जो इन सारे से परे जो नैतिकता, जो नैतिक स्वभाव है, मानव स्वभाव है, उस पर विशेष बल देता है, उस पर विशेष जोर देता है। और इसी कारण से हमारी भारतीय सभ्यता पश्चिमी सभ्यता से किसी भी रूप में मेल नहीं खा सकती है। अब नीचे कुछ प्रश्न है जिसका जवाब आप लोग को मौखिक रूप में मेरे व्हाट्सएप नंबर या टेलीग्राम पर आपको सेंड करना है। आप हमारे व्हाट्सएप और टेलीग्राम पर भी जुड़ सकते हैं। First paragraph, I believe that the civilization India has evolved is not to be beaten in the world. मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, विश्वास दिलाता हूँ, मैं आप लोग को आश्वस्त करता हूँ कि जो भारत ने जिस सभ्यता को विकसित किया है वह से संसार में कोई परास्त नहीं कर सकता है या किसी से वह परास्त नहीं हो सकता है, किसी से हार नहीं सकता है। Nothing can equal the seeds sown by our ancestors. और यह ऐसा बीजारोपण जो हमारे पूर्वजों ने किया है, वैसा बीजारोपण की बराबरी कोई सभ्यता नहीं कर सकती है।
रोम वेंट, रोम चला गया। Greece shared the same fate, Greece का भी वही हाल हुआ। The might of the Pharaohs was broken, जो मिस्र के शासक फैरोन का जो ताकत था छिन्न भिन्न हो गया, नष्ट हो गया। Japan has become westernised, Japan पाश्चात्य देशों की अनुकृत अनुकरण करने लगा, पाश्चात्यकरण हो गया जापान का। Of China nothing can be said, और चाइना के बारे में कुछ भी नहीं कहा जा सकता है। बट इंडिया इज स्टिल, लेकिन भारत अभी तक somehow or other sound at the foundation, अपने उसी बुनियाद पर, उसी नींव पर बुलंदी के साथ स्थिर है, खड़ा हुआ है, दुनिया के समक्ष अपनी योग्यता को बता रहा है, अपनी भव्यता को बता रहा है। The people of Europe learn their lessons from the writings of the men of Greece और Rome which exist no longer in their former glory. यहाँ पर महात्मा गांधी ने यह भी बताने का प्रयास किया है कि जो यूरोपवासी हैं, यूरोप के नागरिक हैं, जो अपने लेसन उन्होंने कहाँ से सीखा है, तो उन्होंने ग्रीस और रोम के लेखकों की कृतियों को पढ़ा है, उसको से सीखा है, उसका अनुकरण किया है। लेकिन उसी सभ्यता संस्कृति का अनुकरण से क्या फ़ायदा जो आज वर्तमान में उसकी खुद की गरिमा, उसकी खुद की महिमा जो पुरानी थी वह अभी वर्तमान में उपयोग में नहीं आ रही है। तो ऐसे चीज़ों से सीखने से क्या फ़ायदा। In trying to learn from them, उनसे सीखने की ये लोग कोशिश कर रहे हैं। The Europeans imagine that they will avoid the mistakes of Greece and Rome. तो यहाँ पर इसलिए उन लोग से सीखना चाहते हैं कि जो गलती रोम वासियों ने, ग्रीक के निवासियों ने की है, वो गलती अब यूरोपवासी नहीं करेंगे। Such is their pitiable condition, ऐसी उनकी दयनीय स्थिति है। यहाँ तक कोई समस्या आपको नहीं हुआ होगा। हम लोग आगे चलते हैं। Second paragraph, in the midst of all this India remains immovable and that is her glory. यहाँ पर हर इंडिया के लिए है। इसी बीच में, इन सभी के बीच में मैं आप लोग को यह भी बताना चाहता हूँ कि भारत अपनी भव्यता के साथ अडिग है, खड़ा है। यही तो हमारे देश भारत की शान है। It is a charge against India that her people are so uncivilized, ignorant and stolid that It is not possible to induce them to adopt any changes. मैं बताना चाहता हूं कि हम लोग किसी चीज़ को अनुकरण क्यों करते हैं, उसे किसी चीज़ में हम अपने से सुपीरियर समझते हैं, अच्छा समझते हैं। तो यहाँ महात्मा गांधी यही कहना चाहते हैं कि हमारे देशवासियों, हमारे देशवासियों के प्रति इन्होंने क्या है, एक आरोप लगाया है कि इसके निवासी, यहाँ के लोग इतने असभ्य हैं, बहुत ही क्या है, असभ्य हैं, अज्ञानी हैं और क्या है, ममत्व नहीं है, उनमें क्या है, भाव नहीं है, भावना नहीं है, बहुत ही कठोर हैं। क्यों, जो क्या है, किसी भी प्रकार का जो बदलाव होता है वो अपने अंदर करने की क्षमता नहीं है, अपने अंदर बदलाव नहीं करना चाहते हैं। क्यों करूं भाई, मेरी सभ्यता तुम्हारी सभ्यता से अच्छी है, हर मायने में अच्छी है, तुम्हारी सभ्यताओं कई रूपों में बदलते हुए यहाँ तक पहुँचा है, मेरी लेकिन मेरी सभ्यता कल भी वही थी, आज भी यही है। तो वास्तव में यह है कि वो हम पर आरोप नहीं लगा रहे हैं, वो अपना क्या है, बेवकूफ़ियत हम पर थोपना चाह रहे हैं। क्यों, जैसे वो लोग नष्ट हो गए हैं, इंडिया भी इन सारे चीज़ों को अपनाए और नष्ट हो जाए, जो भारतवासी नहीं करने जा रहे हैं। It is a charge really against our merit. वास्तव में कहा जाए तो ये हमारे प्रतिभा के खिलाफ क्या है, एक आरोप है। What we have tested and found true on the anvil of, यहाँ बेसिस ऑफ भी कर सकते हैं, एक्सपीरियंस, हम लोगों ने जिसको परखा, जिसको तजुर्बा पर गुण को मापा, उसके आधार पर तौला, उसका उपयोग किया और उसमें सत्यता पाया, उसी सभ्यता को हम लोगों ने अपनाया। तो कैसे कोई शख्स कह सकता है कि ये लोग मूर्ख हैं, ये लोग अज्ञानी हैं, ये लोग भाव शून्यता है, भावुक नहीं है। We dare not change, इसी कारण से हम लोगों में अपनी सभ्यता को बदलने की साहस नहीं हुआ, नहीं कर सकते हैं। Many trust their advice upon India, अनेकों लोगों ने, अनेकों विद्वानों ने अपने क्या है, विचारों को, अपने भावों को हमारे भारत देशवासियों पर क्या है, थोपने का काम किया। एंड शी रिमेन्स स्टेडी, फिर भी हमारे भारत ने उनके गुणों को नहीं अपनाया और अडिग रहा, स्थिर रहा। दिस इज हर ब्यूटी, यही तो हमारे देश की सुंदरता है। It is the sea tangle of our hope, यही तो हमारी एक आशा की किरण है, यही तो हमारे लिए आशा का प्रतिबिंब है, चिन्ह बिंदु है। Third paragraph, civilization is that mode of conduct which points out to man the path of duty. इन्होंने और कहा आगे, सभ्यता आचरण का वह ढंग है जो मनुष्य को कर्तव्य के पथ पर आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करता है। Performance of duty and observance of morality, कर्तव्य का पालन और नैतिकता से भरे हुए, नैतिकता से परिपूर्ण जो आचरण है, और कन्वर्टिबल टर्म्स जो क्या है, जो सदैव परिवर्तन होने योग्य है। टू ऑब्जर्व मोरालिटी, नैतिकता का जो हम लोग क्या है ग्रहण करते हैं, is to attain mastery over our minds, जो क्या करता है हमारे मन का मालिक बन जाता है, एंड our passion, और हमारे चाह इच्छा और मन का क्या है वो मालिक बनना चाहता है। सो डूइंग, डूइंग सो ऐसे सुटेबल होना चाहिए, ऐसा करके we know our self, हम लोग समझ सकते हैं या हम लोग आत्मबोध कर सकते हैं, हम लोग स्मरण कर सकते हैं, विचार कर सकते हैं। The Gujarati equivalent for civilization means good conduct. यहाँ पर कह रहे हैं गुजराती को बराबर अगर सभ्यता के रूप में देखा जाए तो इसका समानार्थी अर्थ होगा, समान अर्थ होगा सदाचार या अच्छा गुण। Fourth, if this definition be correct, यदि यह परिभाषा सही है, then India as so many writers have shown, तो भारत के अनेकों लेखकों ने, पुरुषों महापुरुषों ने स्पष्ट किया है, स्पष्ट रूप से बतलाया है, has nothing to learn from anybody else, हम लोगों को किसी दूसरे से कुछ सीखने की जरूरत ही नहीं है। And this is as it should be, हम लोग वैसा ही है जैसा हम लोग को होना चाहिए, तो हमें किसी की सलाह मशवरे की जरूरत नहीं है। कोई कुछ भी बोले, हम लोग तो बस अपनी सभ्यता और संस्कृति के साथ टिके रहेंगे और आगे बढ़ते रहेंगे। Fifth, we notice that the mind is a restless word. हम लोगों ने ध्यान दिया है, हम लोगों ने क्या है सोचा है कि मन एक बेचैन पक्षी है। The more it gets the more it wants, जितना हमारे मन को मिलेगा, लालसा मिलेगा, लालच मिलेगा, किसी पद की प्राप्ति होगी, कुछ भी मिलेगा, उतना ज़्यादा इसके अंदर क्या होगा, इच्छा जागृत होगी। एंड स्टिल रिमेन्स अनसेटिस्फाइड, और फिर भी यह असंतुष्ट रहता है। The more we indulge in our passion, जितना ज़्यादा हम लोग अपने चाहत में लगे हुए रहेंगे, लिप्त रहेंगे, घिरे रहेंगे, the more unbridled they become, उतना ही निरंकुश मेरा मन होते जाएगा। ठीक है। Our ancestors therefore set a limit to our indulgence. यही कारण है कि हमारे पूर्वजों ने हमारी सोच के लिए, हमारी संलिप्तता के लिए सीमा निर्धारित कर दिए थे। They saw that happiness was largely a mental condition. उनका कहना है कि सिर्फ जो खुशी होती है मुख्य रूप से हमारे एक सिर्फ मनोस्थिति है, मनोदशा है और इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। हमारी मनोदशा को खुश करने के लिए हम लोग बहुत ज़्यादा धन अर्जित करेंगे, बहुत ज़्यादा बड़े पद पर चले जाएंगे, ये नहीं है। अगर हम लोग खुश रहना चाहेंगे, मानसिक शांति प्राप्त करना चाहेंगे तो किसी भी परिस्थिति में इसको प्राप्त किया जा सकता है। इसकी उदाहरण है हमारे देश के ऋषि मुनि, जिनके पास न धन था न वैभव था। बहुत सारे हमारे प्राचीन शासक जो हमेशा अपना जीवन जंगलों में व्यतीत किया, फिर भी अनेक राजाओं से वो शक्तिशाली, समृद्ध और महान शासक के रूप में सिद्ध हुए। तो मैं आज का वीडियो यहीं समाप्त करता हूं। कल इसी समय पुनः आप लोग के लिए इसके आगे का वीडियो मैं बताऊंगा। तो आप लोग अपने प्रश्न उत्तर को जो दिया हुआ है आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसे सॉल्यूशन करें और व्हाट्सएप पर, टेलीग्राम पर भी आप इस जवाब को भेज सकते हैं, नहीं तो कमेंट बॉक्स में भी भेज सकते हैं। तो आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और एक बहुत ही ज़रूरी बात, यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और बच्चे इस वीडियो का लाभ ले सकें। तो आज के वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।